प्लीज सब्सक्राइब और डोंट फर्गेट तो प्रेस बेल आइकन तो गेट नोटिफाइड वेनेवर वी अप्लोड अन्यू वीडियो 2011 में मैं एक फ्लैट जेपी विश्टाउं क्लासिक में बुक किया ता बार बार चेक करने के बाद आज तक Circum Ich है कि JP Wishtown Classic में जो मैंने फ्लैट बुक किया है उसका मिलने का अगले कमशे कम दो तीन साल तक कोई अंदेशा नजर नहीं आ रहा है इस बारे में JP Wishtown के बहुत सारे ऐसे बायर है बलके नॉड़ा क्षेत्र के बहुत सारे बिल्डर्स की फ्लैट्स की पोजेशन जो है डियू है और बहुत सारे बायर्स बिल्डर्स से दुखी हैं क्योंकि उन्होंने इन्वेश्मेंट कर दी है और उनकी मिलने के कोई आसार नजर नहीं आ रहे है इस बारे में हम नॉड़ा अधिकारियों से सबसे मिले ह योगी जी से जो चीफ मिनिस्टर है यूपी के उनसे भी 27 अप्रैल 2017 को मिले थे उन्हेंने प्रामिस किया था कि वो हूम बायर्स के हिद की बात करेंगे और हूम बायर्स के जल्दी से जल्दी फ्लैट्स मिल जाने के लिए कोई ना कोई कारवाई करेंगे इसके बाद योगी जी ने तीन मंतृयों का एक गुट बनाया और उनको ये कार शुपा गया के भायर्स कि जो दिक्कतें हैं सुल्जाई जाए जाए और उनको फ्लैट्स दिये जाए उसके बाद ये तीन मंत्री जी ने वेरियस मीटिंग्स करी और बायर्स के साथ आज तक कोई मीटिंग नहीं हुई अगर हुई भी है तो हमारे संग्यान में नहीं है बलके ये तीन मंत्री क्लोज डॉर मीटिंग करते रहे हैं बिल्डर्स के साथ और अथर्टीज के साथ बायर्स को साइड लाइन कर दिया गया है इसके बावजूद के योगी जी ने ट्रांसपिरेंसी प्रामिस करी थी चार दिसंबर को जो मंत्रियों ने एक मीटिंग लिए थी इंडिया हैविटाज सेंटर में वो मीटिंग में खुद अटेंड करने गया था और मुझे वहां से मंत्री जे ने उस मीटिंग में से निकाल दिया ये कहके कि ये मीटिंग आपके लिए नहीं है नॉड्डे अथाररीटी के साथ हम मीटिंग कर रहे हैं और आपके हित्मे कर रहे हैं अगर मेरे हित में मीटिंग थी अगर होम बायर्स के हित में मीटिंग थी तो मुझे क्यों नहीं अटेंड करने दिया हम और तीन चार बायर्स थे जो फरक फरक प्रोजेक्स को रिप्रेजेंट कर रहे थे हमें किसी को मीटिंग अटेंड नहीं करने दी मीटिंग के बाद जब मंत्री जी से पूछा तो खना जी ने में को जवाब दिया कि JP Wishtown हमारे पर्विव में नहीं आता क्यूंकि वो IBC के अंडर आ गया है. उस वक्त उन्हें पचास जार फ्लैट का प्रामिस किया था. Number एक, Home Buyers IBC Insolvency and Bankruptcy Code के अंदर कैसे आते हैं? यह समझ नहीं आती. क्योंकि Insolvency Bankruptcy Code is meant for commercial organization and banks. उसमें सिर्फ creditors की बात की जाती है. मुझे यह समझ नहीं आता. Home Buyers जो है, जो की अपना पैसा लगाते हैं एक फ्लैट खरीदने के लिए, वो creditors कैसे बन जाते हैं? क्योंकि creditors वो होते हैं जिन्होंने company से पैसा लेना होता है. Creditors वो नहीं होते जिन्होंने पैसा दिया है in trust to the builder in exchange for which I should get my flat. I am a consumer. I am a consumer और मेरा consumer buyer का relationship है, consumer supplier का relationship है, JP group के साथ. इसी तरह से बाकी home buyers का भी consumers buyer का relationship होता है, consumer supplier का relationship होता है, लेकिन creditors का relationship मेरे साथ बनाना गलत है. मैं इस पे serious objection करता हूँ कि हम NCLT के दायरे में नहीं आते. मुझे authority से strongly appeal करनी है कि हमें NCLT के दायरे से निकाला जाए. नमबर दो, 22 August 2016 को हमने एक criminal complaint लिखे दी थी JP के against जो उन्होंने दोकादड़ी करी है हमारे साथ. estimated ये था कि JP ने buyers से 18,000 करोड रुपया collect किया है और flats आज तक तीन से पांच साल हो चुके हैं उन्होंने नहीं हैंड होर किये. ये जो पैसा builders ने, JP group ने जो buyers से 18,000 करोड अप्रॉक्सिमेटली जो collect किया है वो पैसा कहां गया? हमारा पैसा कहां गया? JP ने हमारा पैसा misappropriate किया है, manipulate किया है और wrongly utilize किया है. इसके against हमने criminal complaint लिखे थी, noida police ने आज तक कुछ नहीं किया. 15 अपरेल 2017 को हमने एक विशाल घरना दिया था, SSP गौतम पुतनागर के office के सामने, फिर जाके साम को हमारी FIR lodge हुई थी, इसी issue पर. 15 अपरेल 2017 के बाद, आज तक उस FIR में कोई action नहीं हुआ, हमने RTIS डाल के जवाब लिए है, police कहती है, investigation is in progress. और एक क्या progress है, हमें बताओ तो सही क्या progress है, हमारे तरफ से लगता है, कोई progress नहीं है, क्यूंकि मैंने 29 September 2017 को, एक Chief Judicial Magistrate, गौतम पुतनागर की court में एक application दायर की थी, जिसमें मैंने ये कहा था, कि police से मेरी progress report दिलवाए जाए, इस investigation के बारे में, वहाँ पे भी police ने जव investigation, is the police doing for the last 16 to 18 months, I do not understand, FIR होने के बाब जूद, आठ महिने में आपने क्या काम किया, ये सब जूट बोल रहे है, police वालों ने कुछ नहीं किया, Noida Authority ने कुछ नहीं किया, उसके बाद, मैंने 23 November 2017 को, एक चिछी लिखी है Chief Minister साहब को, Copy the Head Director General Police को, मैंने इन से कहा है, कि क्योंकि police capable नहीं है, Noida Police, UP Police, ये FIR को handle करने की capable नहीं है, इसलिए हमारी ये FIR transfer करी जाए, CBI को, अगर CBI को, ये एक महीने में transfer नहीं करते हैं, फिर हम action लेंगे, वो एक महीना कल की तारीक में, 23 December को पूरा हो गया, अब हम उस पे further action लेंगे, आज के दिन में, हमें मोदी सरकार से को कोई उमीद नहीं है, कि योगी जी सरकार से कोई उमीद नहीं है, कि हमारे को कोई relief मिलेगा, ये बहाना करके टाल दे रहे हैं, कि आप IBC के अंडर आ रहे हो, सरकार को ये नहीं दिखता, कि हम गलत तरीके से IBC के अंदर लाए गए हैं, हम creditors नहीं हैं, जहां पचास जार flat क वादा कYा था, आज एक महीने में, या बीस दिन में, आज मौदी सřरकार कह रही है, हम तीस जार flats देंगे, ये एक महीने में पचासस जार से तीस जार flat कम कैसे हो गए, सरकार हर बार फरक फरक स्टेंड लेती है, फरक फरक statement देती है, किस पर यकीन किया जाए, किस पर नअ यह मुझे लगता है कि सिर्फ सरकार पे फ्रॉड नहीं है यह सरकार टोटल अड्मिस्टेशन के साथ मिलके बायर्स के उपर फ्रॉड कर रही है इसकी सी बी आई के साथ नहीं इसके बड़ी से बड़ी एगेंसी के साथ जाच होनी चाहिए यह कांगरेस के टाइम के सकैम से इतने बिल्डर्स जो फ्लैट्स नहीं दे रहे हैं, वो सारे पैसा घबन करके बैठे हैं, पैसा चोरी करके बैठे हैं, वो बैंक्स की मिली भगत है, सारे पॉलिटिशन्स की मिली भगत है, आज के पॉलिटिशन्स, कल के पॉलिटिशन्स, कल के आने वाले पॉलिटिशन्स, स कि मिली भागत है सब ने चोरी किया है हमें हमारा ये एलिकेशन है कि ये परदाफास किया जाए